आज हम आपके साथ शेयर करेंगे पिन्विल्स की रेसिपी जो के बहुत असान है हमने दिया है एक बोल जिसमें हमने 2 कप मैदा एड़ किया है इसमें हम एड़ करेंगे 1 टीस्पून सॉल्ट, 1 टीस्पून पाउडर शुगर और 1 टीबल स्पून एस्ट हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और इसके बाद हम इसमें 2 टीबल स्पून ओयल एड़ करेंगे और अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे मिक्स करने के बाद हम नीम गरम पानी से आता त्यार करेंगे सबको अच्छी तरह से कंबाइन करके सॉफ्ट दो त्यार करनी है अपने उंगलियों को ग्रीस करके हम आठे को अच्छी तरह से गून देंगे गूनने के बाद हम डो को ओल से ग्रीस करके कवर करके रख देंगे दो से तीन घंटे के लिए हमने लिया है एक पैन जिसमें हमने तू टेबल स्पून ओयल एड़ किया है और वन मेडियम साइज चॉप्ट अनियन एड़ किया है इसको हम अच्छी तरह सॉटे करेंगे फॉर तू मेंस अच्छी तरह से फ्राई करने के बाद हम इसमें एड़ करेंगे हाफ चिकन ब्रेस जो कि मैंने बॉयल करके रख दिया था इसमें हमने एड़ करना है वन थी स्पून साल्ट इसमें हमने एड़ करना है वन थी स्पून साल्ट चिली पाउडर अब हम इसमें एड़ करेंगे वन थी स्पून चिली फ्लेक्स और अब हम इसमें एड़ करेंगे हाफ थी स्पून ब्लैक पेपर काली मिर्च अब हम इसमें सासे जाइड करेंगे वन थी स्पून विनेगर वन थी स्पून सुर्ट सॉस और वन थी स्पून चिली सॉस इंसब को अची तरह से मिक्स कर देना है और इनने लो फ्लेम पे पकाना है अब इसमें एड़ करेंगे बॉयल पोटेटो दो से तीन अदद जो के मैंने बॉयल कर दिये थे और मैश कर दिये थे अब हम इन कुछी तरह से मिक्स कर देंगे इन सब को अची तरह से मिक्स कर देना है और फ्लेम ओफ कर देना है डू सेट हो चुकी है अब हम इसको दू से तीन मिन के लिए दुबारा अची तरह से गून देंगे काउंटर या सेलफ एस पर हम मैदा डस करके अपने डू को गून देंगे और इसे रोल कर देंगे रोलिंग पीन की मदद से हमसे अची तरह से बेलेंगे और बेलने के बाद हम इस पर पीजा सॉस या कैचुप अपलाई करेंगे और हम चिकन मिक्स्चर इस पर स्प्रेड कर देंगे चिकन मिक्स्चर स्प्रेड करने के बाद हम अपने ब्रेड को रोल कर देंगे और साइट का ख्याल रखना है कि ताके साइट से हमारा मिक्स्चर बाहर ना निकले और हम ब्रेड को अच्छी तरह से सील कर देंगे उसके बाद हम एक शाइप नाइफ की मदद से ब्रेड को इकुली डिवाइट कर देंगे और pinwheels को हलका सप्रेस करके baking tray में bake होने के लिए रख रहें के for 15 to 20 minutes और pinwheels को हम अच्छी तरह से grease कर देंगे beated eggs से yummy pinwheels से आर हैं बहुत ही soft and fluffy बहुत ही मज़ेदार बनते हैं ये जिनने हमारे YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया kindly वो हमारे YouTube चैनल सब्सक्राइब करें और Facebook और Instagram पर हमें फॉलो करें ख्याल रखिए गाफी अमान अल्लाव कुछ प्याट रखिए अमारे YouTube चैनल सब्सक्राइब करें लाचे हमारे YouTube चैनल रखिए बनते हैं कुछ चमारे ये वो हमारे लागे बनते हैं कुछ प्याट प्याट आरिए झाल झाल